जये स्री राम दोस्तों हावाच चैनल टू एम में आप लोग का स्वागत है दोस्तों आज हम इस जंगल के बीच में आए हैं जो बहुत अच्छा वातावरान यहां का है आप लोग देखी रहे होंगे दोस्तो देखिए यहां का वतावर्ण और यहां का पेर पौधा कितना अच्छा लगता है दोस्तो गर्मी तो बहुत ज़्यादा परसान करती है लेकिन इस गर्मी के बीच में पेर पौधु को बचाना भी चाहिए क्योंकि पेर पौधा रहेगा तो गर्मी बहुत कम लगेगा इसलिए पेर पौधा को नहीं काटना चाहिए देखिए पेर पौधा है तो स्वर्ग जैसा लगता है पेर पौधा नहीं रहेगा तो आप लोग तो जानते हैं कि आज कल कितना बिमारी आप बढ़ रही है चलिए आगे की तरफ आपको हम दिखाते हैं कितना घने जंगल पेर पौधा यहां पे भरा है दोस्तों इसके पीछे जो आप देख रहे हैं एक नदी है थोड़ा थोड़ा उसमें पानी है और यहां जो हवा दोस्तों है आज की डेट में बहुत ही मंद मंद और ठंड चल रही है और बात करें गर्मी की तो गर्मी तो काफी है यहां से निकलने के बाद बहुत ज्यादा गर्मी लेकिन यहां पे जितना रहत है कहीं और रहत नहीं है चलिए आप पेर देखा रहे हैं कितना पेर है यहां पे दोस्तों यह जो आप बगवान देख रहे हैं इस बगवान में बह पानी पास होता है इस नदी जो आपको बताए है इसी नदी से पानी पास होता है और हम आपको नाहर के पास लेकर चलते हैं तो दोस्तों हम अब नाहर के पास आ गएं देखिए यही नाहर है और इसी बिच से पानी गुजर कर यहां से निकलता है और यहां का जो बहुत सारे पेर पौदे हैं सब में जब पानी का दिन आता है तो दोस्तों आप लोग देखी रहेंगे चलिए नाहर का पूरा फूल बता रहे हैं आपको कहां से कैसे पानी निकलता है तो दखें दोस्तों यही है नाहर हम नाहर का उपर चड़े हैं और यहीं से पानी पास होता है और उस साइड से निकलता है तो दोस्तों कैसा लागा यह वीडियो और यह ब्रिक्ष कैसा लागा आप बत ताब सकते हैं कि यहां का जो रोचक है कितना अच्छा है और यह दखिए यहां का जो जंगल है दोस्तों और भी घाना है तो दोस्तों चलिए जैस्री राम यहां का इतना ही